नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace Garden चैनल पर। तो आज है मार्च की 26 तारीख और दोपहर के साढ़े बारह बज रहे हैं। धूप काफ़ी तेज़ निकल रही है। तो दोस्तों, अगर आप इस वक्त गार्डनिंग की शुरुआत करने के बारे में सोच रहे हैं तो आज हम आपको बताएँगे कि गार्डनिंग की शुरुआत में कौन-कौन से पौधे लगाने हैं। और वो पौधे बहुत ही हार्डी होते हैं, क्योंकि जब हम गार्डनिंग की शुरुआत करते हैं तो हमें नहीं पता होता है कि कौन सा पौधा किस तरह से चलेगा, किसको कितने पानी की ज़रूरत है और किसको कौन से फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है। तो आज 10 के करीब ऐसे पौधों के बारे में आपके साथ शेयर करेंगे जो बहुत हार्डी होते हैं और गार्डनिंग की शुरुआत करने के लिए बहुत ही बढ़िया होते हैं। और दोस्तों, उनमें से पहला प्लांट हमारा कनेर का प्लांट है। तो कनेर में आप कोई सी भी वैरायटी ले लें, तो जैसे ये डॉफ वैरायटी है, लार्ज ले लें, मीडियम ले लें, कोई सी भी वैरायटी ले लें, तो ये प्लांट बहुत ही हार्डी होता है। आपने देखा होगा कि रोड के डिवाइडर पे, रोड के किनारे ये प्लांट लगे हुए होते हैं और वहाँ पर इनकी कौन देखभाल करता है, कोई भी नहीं। तो ये सिर्फ क्या है, पानी के भरोसे ही चलते रहते हैं और फ्लावर इनमें बहुत सुंदर आते हैं। और इनमें अगर आप दो से तीन दिन तक पानी डालना भूल भी जाते हैं तो भी ये प्लांट बिल्कुल फ्रेश खड़े रहते हैं, इनके ऊपर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। बहुत हार्डी प्लांट होते हैं। तो शुरुआती के टाइम में आप कनेर के प्लांट को अपने गार्डन में ऐड करें। तो दोस्तों, अगला प्लांट है हमारा बोगनविला का प्लांट। तो बोगनविला में भी कई कलर के फ्लावर आते हैं, तो इसमें आप कोई सी भी वैरायटी ले लें, जैसे लार्ज वैरायटी, डॉफ वैरायटी और इसमें वाइन वैरायटी है, ये बुश वैरायटी है, तो कोई सी भी वैरायटी ले लें। ये प्लांट भी बहुत हार्डी होता है, कम पानी में, कम देखभाल में और कम फर्टिलाइज़र के ये बहुत ही आसानी से चल जाता है। तो आपने भी इसको भी देखा होगा, ये प्लांट भी रोड के डिवाइडर पर लगा हुआ होता है और सिर्फ बरसात के पानी के भरोसे ही चलता है और बहुत सुंदर सुंदर इसमें फ्लावर आते हैं। बहुत हार्डी प्लांट होता है। इसको एक बार लगा दें और कभी कभार इसमें पानी डाल दें तो भी ये प्लांट बहुत बढ़िया तरह से चलता रहता है। और दोस्तों, अगला प्लांट है हमारा, ये है जट्रोफा का प्लांट तो जट्रोफा में इस तरह के बहुत सुंदर सुंदर छोटे छोटे फ्लावर आते हैं और ये प्लांट बहुत हार्डी होता है। आपको दिखा दें, विंटर सीजन में इसकी सारी पत्तियाँ झड़ गई हैं और सिर्फ ये डंडी डंडी बची हैं और अब इनमें ये फ्लावर आने शुरू हो गए हैं। इनमें पत्तियाँ बाद में आएंगी लेकिन फ्लावर के बंच पहले ही आने शुरू हो गए हैं। तो इस प्लांट को बिल्कुल आप गार्डनिंग का जो गार्डनिंग की शुरुआत कर रहे हैं तो इस प्लांट को ज़रूर लगाएं। फ्लावरिंग प्लांट होता है। और अगला प्लांट है ये हमारा फाइकस का प्लांट। तो फाइकस के प्लांट में कई वैरायटी आती हैं। तो जैसे गोल्डन फाइकस है तो गोल्डन फाइकस में क्या होता है कि इसमें पत्तों में वेरिएशन होता है। जैसे ये ग्रीन और क्रीम कलर का वेरिएशन है, एक ग्रीन फाइकस आता है। तो बहुत हार्डी प्लांट होता है। तो इस प्लांट को भी आप बिल्कुल अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये प्लांट भी ऐसा है, कम पानी में और कम देखभाल में बिना फर्टिलाइज़र के बहुत ही आसानी से चल जाता है। और दोस्तों अगला प्लांट है ये हमारा मदर ऑफ थाउजेंड का प्लांट। एक प्लांट इसका कहीं से भी ले आएँ, फिर तो ये पौधा आपके गार्डन से जाने का नाम ही नहीं लेता, बल्कि एक प्लांट से सैकड़ों प्लांट बना देता है। जहाँ भी इसका बेबी प्लांट टूट के गिर जाता है वहीं पर, पर जो है प्लांट तैयार हो जाते हैं। और आपको दिखा दें यहाँ भी ये हमारे इस तरह के मदर ऑफ थाउजेंड के प्लांट लगे हुए हैं, लगभग हर गमले में लगे हुए हैं और इनको हमें निकालना पड़ता है। और अगला प्लांट है हमारा मधुकामिनी का प्लांट। तो इसमें छोटे-छोटे फ्लावर आते हैं और जिस तरह के ये आए हुए हैं अभी तो कम आ रहे हैं, लेकिन बरसात के टाइम में तो इसमें भर भर के बंच खिलते हैं। बहुत सुंदर और परमानेंट प्लांट होता है, बहुत हार्डी प्लांट होता है। तो गार्डनिंग की शुरुआत में आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों अगला प्लांट है ये हमारा अलमांडा का प्लांट। तो अलमांडा की हालत अभी ऐसी ही हो रही है क्योंकि विंटर सीजन में डोरमेंसी में चले जाते हैं और अब इनमें ये नई नई लीव्स निकलनी शुरू हो गई हैं। और तो कुछ ही दिनों में ये प्लांट भी जो है वाइन वैरायटी का है। वैसे इसमें बुश वैरायटी भी आती है जो हमारे पास लगी हुई है। तो वाइन वैरायटी हो या बुश वैरायटी हो, आप अलमांडा को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत हार्डी प्लांट होता है। ये प्लांट भी कम देखभाल में और कम फर्टिलाइज़र में बहुत ही आसानी से चल जाता है।
और अगला प्लांट हमारा टिकोमा का प्लांट है। टिकोमा में जो है बंच में फ्लावर आते हैं और बहुत सुंदर प्लांट होता है। इसमें वाइन वैरायटी आती है, बुश वैरायटी आती है, आप कोई सी भी वैरायटी को लगा लें। और इसमें कई कलर के फ्लावर आते हैं, छोटे बड़े कई तरह के फ्लावर आते हैं। तो इसको आप एक बार लगा लें, फिर कभी भी ये प्लांट आपके गार्डन से नहीं जाएगा और बहुत ही कम देखभाल में ये प्लांट चल जाता है। ये पौधा भी ऐसा है कि इसको आप एक बार लगा दें तो कटिंग से आप इसके ढेरों प्लांट बना सकते हैं। बहुत सुंदर प्लांट होता है, परमानेंट प्लांट होता है और गार्डनिंग की शुरुआत करने के लिए तो बेस्ट प्लांट होता है। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें अगर आप गार्डनिंग की शुरुआत कर रहे हैं तो। और दोस्तों अगली वाइन ये हमारी बोवर की वाइन है, तो आपको दिखा दें ये थोड़ी गर्मियाँ शुरू होते ही इसमें ये बंच बनने शुरू हो गए हैं। वाइट कलर के इसमें फ्लावर आते हैं और बंच बहुत ही ज़्यादा बन रहे हैं। विंटर सीजन में ये डोरमेंसी में चला जाता है और अगर आप इस वक्त नर्सरी पे जाओगे तो आपको फूलों के साथ या कलियों के साथ ये वाइन मिल जाएगी। बहुत हार्डी वाइन होती है और इसको आप बिल्कुल गार्डनिंग की शुरुआत में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों अगला प्लांट है हमारा डेविल्स बैकबोन का प्लांट। तो इसमें इस वक्त बिल्कुल आपको पत्तियाँ नहीं दिख रही होंगी क्योंकि इसकी पत्तियाँ झड़ गई हैं। तो विंटर सीजन में बिल्कुल इसकी पत्तियाँ झड़ जाती हैं और अब इसमें पत्तियाँ आनी शुरू हो जाएंगी। कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। तो या तो आप नर्सरी से इसका एक प्लांट ले आएँ या किसी के घर में लगा हुआ है तो इसकी एक छोटी सी कटिंग तोड़ लाएँ और उसको अपने गार्डन में लगा दें। छोट, छोटे से गमले में थोड़ी सी सॉइल में ही ये प्लांट बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है, कम देखभाल में चलता है और इसको कम पानी की ज़रूरत होती है। और दोस्तों ये है हमारा जो है मधुकामिनी का प्लांट, मधुकामिनी नहीं सॉरी मधुमालती का प्लांट। अब इसमें ये नई ग्रोथ शुरू हो गई है, तो मतलब ये प्लांट हमारा अब बहुत अच्छे से चल जाएगा और इसमें फ्लावर आते हैं बंच में। तो दोस्तों गार्डनिंग की शुरुआत में आप बिल्कुल मधुमालती के प्लांट को भी लगा सकते हैं। इसमें हमारे पास वाइन वैरायटी भी लगी हुई है, बुश वैरायटी भी लगी हुई है। आप कोई सी भी वैरायटी को इस वक्त जो है अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों ये कुंदा का प्लांट है, तो कुंदा के प्लांट में भी अब नई नई ग्रोथ शुरू हो गई है और इसमें बंच में फ्लावर आते हैं। तो दोस्तों इस प्लांट को भी बिल्कुल आप गार्डनिंग की शुरुआत में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत सुंदर और बहुत ही हार्डी प्लांट होता है।
और दोस्तों, अगला है हमारा देसी गुड़हल। तो देसी गुड़हल में आप कोई सी भी कलर को ले लें, चाहे वो लाल कलर हो, चाहे पिंक हो, चाहे वाइट कलर हो तो आप इसको बिल्कुल शुरुआती टाइम में लगा सकते हैं। बहुत हार्डी प्लांट होता है और कटिंग से बहुत आसानी से ये प्लांट चल जाता है। और इस वक्त अगर आप नर्सरी के ऊपर जाओगे तो आपको फूलों के साथ ये प्लांट मिल जाएगा। एक प्लांट ले आएँ और फिर कटिंग के द्वारा आप एक पौधे से ढेरों प्लांट जो है बना सकते हैं। और गार्डनिंग की शुरुआत में आप यूफोरबिया मिली के प्लांट को भी ला सकते हैं। यूफोरबिया मिली में कई तरह के फ्लावर आते हैं और अब तो इनमें जो है कांटों के बिना वाली मतलब जिनमें कांटे नहीं रहते हैं, वो वाली वैरायटी आने लगी है। इसमें डॉफ वैरायटी आती है और लार्ज वैरायटी, मीडियम वैरायटी आती हैं और इसमें बंच में फ्लावर आते हैं, कई रंगों में फ्लावर आते हैं। बहुत सुंदर और बहुत हार्डी प्लांट होता है, कैक्टस फैमिली का प्लांट होता है। और आपने देखा होगा कि घर के बाहर ये प्लांट लगे हुए होते हैं और कम देखभाल में, कम पानी में बहुत ही आसानी से चल जाते हैं। और अगला प्लांट है ये हमारा जो है अगेव का प्लांट। तो इसमें जो है फ्लावर वगैरह नहीं आते हैं, लेकिन ये प्लांट एक प्लांट से हज़ारों प्लांट बना देता है। बहुत हार्डी प्लांट होता है। सिर्फ एक बार इसको लाके अपने जो है टेरेस के ऊपर या गार्डन में ऐड कर ले, फिर कभी भी दोबारा आपको इस प्लांट को लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि आप इस पौधे के जो बेबी प्लांट रहते हैं उन्हें आपको बांटना पड़ेगा। और दोस्तों अगला प्लांट है ये है हमारा एमरेस लिली। एमरेस लिली को भी आप एक बार इसका बल्ब ले आएँ तो आपको कभी भी फिर ये प्लांट लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ज़मीन में इसको लगा दें या गार्डन में इसको लगा दें। और दोस्तों परमानेंट प्लांट होता है और बल्बस प्लांट होता है, तो ये इसके बल्ब हैं, ये आपको दिखा दें, ये बड़े-बड़े इसके बल्ब हैं और अब इनमें ये कलियां बननी शुरू हो गई हैं। और साल में एक बार ही इसमें जो है मार्च के महीने में फ्लावर आते हैं। बहुत सुंदर प्लांट होता है, बहुत हार्डी प्लांट होता है। तो गार्डनिंग की शुरुआत में आप एमरेस लिली के प्लांट को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों वैसे तो काफ़ी सारे और भी प्लांट होते हैं जो बहुत हार्डी होते हैं और आप गार्डनिंग की शुरुआत में उन पौधों को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल जो हमें याद आए हैं और हमारे गार्डन में लगे हुए हैं तो हमने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।